Hello friends, welcome to my channel kitchen to table with Neetu. आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं हलवाई स्टाइल गुलाब जामुन। जैसा कि आप शादियाँ या पार्टीज़ में खाते हैं, उतना ही टेस्ट सॉफ्ट, उतना ही जूसी और उतना ही टेस्टी। टेक्सचर भी बिल्कुल उन शादियों जैसा ही गुलाब जामुन का रहेगा। बस कुछ स्पेशल टिप्स ट्रिक्स है जिसका आपको ध्यान रखना होगा। ये एपिसोड आप पूरा एंड तक देखिएगा। गुलाब जामुन के लिए हमें पहले चाशनी बनाना होगा। चाशनी के लिए 2 कप चीनी, 2 कप पानी लें। रेशियो हमेशा 1:1 रहेगा। आप चाशनी कम भी कर सकते हो, बढ़ा भी सकते हैं। और 1 कप खोआ ले लीजिए, 1/3 कप छेना लीजिए या पनीर लीजिए, यहाँ हम पनीर लिए हैं। उसके बाद 1/4 कप मैदा, 1/4 कप मिल्क पाउडर, नींबू के टुकड़े, 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर और थोड़ा सा इलायची और केसर और गुलाब जल जो भी डाल दीजिए खुशबू के लिए, एडिबल होना चाहिए। बस चीनी और पानी को मिक्स करें एक कढ़ाई में या कोई पैन ले लें। और जब ये चीनी पिघल जाता है, कहीं कहीं चीनी में थोड़ी गंदगी भी होती है तो आप देख लीजिए, उसे आप साफ़ कर सकते हैं। और उसके लिए क्या करना होगा, यहाँ तो मेरा चीनी बहुत क्लीन है तो हमको ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा आप दूध डालेंगे तो अगर जो भी इम्प्योरिटीज़ है वो ऊपर आ सकती है, तो आप ये देख सकते हैं। जैसे आपका चीनी बॉयल हो जाए, पिघल जाए, आप ये नींबू के स्लाइसेस डालें। बस 30 सेकेंड्स तक ये ज़रूरी है। अगर आप ये स्टेप नहीं करेंगे तो चाशनी क्रिस्टलाइज होने लग जाएगा और आपका गुलाब जामुन ख़राब होगा। बस उसके बाद हम इलायची और केसर डालेंगे। ये फ्लेवर के लिए बहुत सही रहता है। और हमें कब तक पकाना है, जब तक ये चिपचिपा ना हो जाए, जैसे कि शहद। और कोई तार वार नहीं बनाना है। और अगर मतलब बहुत ज़्यादा कहे तो आप सिर्फ हाफ, देखिए पूरा भी नहीं हो रहा है और ये एकदम से रेडी हो चुका है। आपको फ्लेम बंद करना है, उसे ढक के रख देना है। अब हम जाएंगे अपने खोए की तरफ, जामुन का रेडी करेंगे। आपको ऐसे ही हाथ से इसे मसलना है और एकदम स्मूथ करना है। देख रहे हैं आप, पूरा थाली में एकदम चिपक जा रहा है। ये स्टेप में आपको मेहनत करना ही होगा, इसमें कोई ऑप्शन नहीं है। यहाँ पे अगर आप नहीं करेंगे तो आपके जामुन बिल्कुल ख़राब बनेंगे। तो इसको अच्छे से हथेली से मसल मसल कर स्मूथ करना है। और इसके बाद आपको छेना को भी लेना होगा, छेना या पनीर जो भी ले उसको भी सेपरेटली करिएगा। अगर एक साथ करेंगे ना तो ये सही नहीं बनेगा। तो बस छेने को भी अच्छे से हथेली से मसल मसल के एकदम दानेदार बनाना है। और फिर जब दोनों मिक्स हो जाता है तो इन दोनों को एक साथ फिर मिक्स करना है वैसे ही, और आपको इसका एक डो बनाना है। यहाँ पे थोड़ा मेहनत का काम है, हाथ भी दुखेंगे, बट रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिलेगा और आपको सच में बहुत खुशी होगी। स्पेशली जिनको खाना बनाने का बहुत ज़्यादा शौक़ है, बहुत अच्छा लगता है अगर कुछ अच्छा बन जाता है तो। बस ऐसे ही आप इसको एक डो बना लीजिए। जब आपका ये डो रेडी हो जाएगा तब आपको इसमें सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालने हैं, जैसे कि मिल्क पाउडर ना बहुत ज़रूरी है, बहुत अच्छा फ्लेवर और टेक्सचर देता है, तो उसको आप स्किप नहीं करिएगा। ईज़िली मिल जाता है, अगर आपको नहीं मिलता है तो आप मेरे को बताइएगा।
तो एक एक करके हम सारे अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालेंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे और एक डो बनाकर इसको रखना है। इसको रेस्ट करना बहुत ज़रूरी है। आप ये बिल्कुल नहीं करिएगा कि बस मिक्स हुआ, डो बना और हम फ्राई कर लें, नहीं, आपको रेस्ट करना ही होगा। इससे क्या होता है कि मैदा ये सारा जो ड्राई है ना वो बहुत अच्छे से सोख लेता है, तो आपको ये करना ही है। तो जब आप आधा घंटा हो गया है आपका, ये मेरा आधे घंटे के बाद यहाँ पर थोड़ा सा ना सूख जाता है जनरली, तो आपको हल्का पानी दे दे के इसे सॉफ्ट करना है और इसका एक अच्छा सा डो बनाना है, स्मूथ सा, जैसे कि रोटी का डो होता है, इसको कुछ गीला नहीं करना है। बट ऐसा हो कि आपका जो जामुन बनाएंगे, राइट, जो जामुन के बॉल्स होंगे वो एकदम स्मूथ हो, कोई क्रैक नहीं हो। तो जैसे कि मैं अच्छे से इसको सॉफ्ट करती हूँ और आप जब वो इसका डो बनाएंगे ना, आप खुद ही डिफरेंस देखोगे, ये जुड़ने लगा, एकदम ब्रेक नहीं हो रहा है। और इसका टेस्ट कैसे करेंगे कि हमारा डो रेडी है, बस हम लोग इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, एकदम सॉफ्ट हो, जुड़ने लगे, बिल्कुल कहीं से अलग नहीं हो, और इसका बॉल्स बना के देखेंगे। आप देखिए यहाँ पे स्मूथ नहीं हो रहा है, मैं कितनी ही कोशिश कर रही हूँ। अगर आपका ऐसा हो रहा है मतलब आपको स्टॉप करना है, थोड़ा पानी और मिलाइए और उसको एक अच्छा सा डो बनाइए। ये सारे टिप्स एंड ट्रिक्स कोई नहीं बताता है। देखिए कितना सुंदर क्रैक फ्री बॉल्स बने हैं। तो आपको ये स्टेप क्या करना है, पानी डालना है इसमें। बस यहाँ पे मैंने घी लिया है फ्राइंग के लिए। और जब आप पहला बात तो है आपको इसको धीमे आंच में ही पकाना है, लो टू मीडियम, और बहुत सारा एक साथ। जब हम सारा एक साथ डालते हैं तो अच्छे से हीट डिस्ट्रीब्यूट होता है। और ये देखिए मैं कढ़ाई को हिला रही हूँ, मैं डायरेक्टली टच नहीं कर रही क्योंकि बहुत सॉफ्ट होता है ये। जब इस कलर में आ जाए तो आप ये करछी लगा सकते हैं। फिर जब आपका ये इस पर्टिकुलर डीप ब्राउन या डार्क ब्राउन बोल सकते हैं, फिर आप चाशनी में डालें। चाशनी जो है हल्की गर्म होनी चाहिए। अगर आपका ठंडा हो गया तो थोड़ा सा वार्म कर ले, क्योंकि ठंडी चाशनी या उबलते हुए चाशनी में दोनों में ही ये रस नहीं जाएगा। तो बस चाशनी अगर ठंडा हो गया तो उसे हल्का सा गर्म करें। उसके बाद एक एक करके इसमें डायरेक्टली डालते जाएं, छाने और डालें। ऐसे करके आपको ये पूरा बैच ख़त्म करना है। ये देखिए यहाँ पे दूसरा बैच भी शुरू हो गया है। ये आप देख रहे हैं ये पूरा क्रैक फ्री बॉल्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। और ये क्रैक फ्री तभी आएगा जब पानी से लगा दे। अच्छा, जो लोग पहली बार ट्राई कर रहे हैं वो हमेशा थोड़ा सा एक छोटा टुकड़ा डाल कर देखें कि आपका सही बन रहा है कि नहीं, फट रहा है कि नहीं। अगर फटने लगता है तब आप क्या करेंगे, तब आप करेंगे, आप 1 टेबलस्पून मैदा लेंगे, उसको अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद उसको छोड़ देंगे वैसे ही आधा घंटा, ताकि वो मैदा वो अच्छे से अब्जॉर्ब करे। ये फेल प्रूफ रेसिपी है, मतलब बहुत बार बनाया मैंने, कोई दिक्कत नहीं आया, बट स्टिल कोई भी कारण से अगर आपका फटता है तो आप क्या करेंगे, थोड़ा सा मैदा लेंगे, फिर से वो डो बनाएंगे, उसको छोड़ देंगे। और ये देखिए घुमा घुमा के कोशिश करें 5-6 को एक साथ करें फ्राई। यहाँ पे देखिए कितना सुंदर कलर आया है। जब इस कलर में आए तो आप चाशनी में डालें। गैस हमेशा कम में ही कुकिंग करना है, अगर हाई रखेंगे तो लाल हो जाएगा लेकिन अंदर से कच्चा रहेगा। बस यहाँ पे मेरा पूरा बैच हो गया है और सारा को मैंने चाशनी में डाल दिया है। और उसके बाद आपको इसको रखना है कम से कम 4 से 5 घंटे ताकि अच्छे से शुगर में एब्जॉर्ब हो जाए। इंश्योर करें। एक्चुअली जो आइडियली बर्तन चाहिए थोड़ा फ्लैट पैन चाहिए जिसमें सबको पूरा सारे लोग सारे बॉल्स जो है चाशनी में डूब जाए। तो बस यहाँ तो रेडी हो गया है। इसको पिस्ता से गार्निश करें। मैं आपको यहाँ पे काट के भी दिखलाती हूँ। ये देखिए, अब इसका टेक्सचर देखिएगा कितना सॉफ्ट है, जूसी है। अच्छा, किसी कारण से आपका ये सही नहीं बनता है, मतलब कोर जो है टाइट रह गया कोई भी कारण से, तब आप क्या करेंगे, चाशनी सहित आप बस एक सीटी लगाइए, आपका गुलाब जामुन रेडी है। तो देखिए ये सारी रेसिपी इतनी सिंपल है, आप ये ज़रूर बनाइएगा।
तो अब मैंने इस रेसिपी में सारे अपने टिप्स ट्रिप्स सब शेयर किए हैं, आपको ध्यान रखना होगा। और एक बात, अगर आप घर का मावा बना रहे हैं, राइट, मैं घर के मावे का रेसिपी भी बहुत जल्दी पोस्ट करूंगी, तो आपको सॉफ्ट मावा यूज़ करना है और उसे फ्रिज में बिल्कुल मत रखिएगा, वो सही नहीं बनता। आप जिस दिन बना रहे हैं आप उसी दिन फिर गुलाब जामुन बनाइएगा। तो यहाँ पर ये बिल्कुल ही फेल प्रूफ रेसिपी है, मैं बहुत बार बना चुकी हूँ। इन केस आपको कुछ भी प्रॉब्लम आता है तो आप हमेशा की तरह कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं आपके सारे डाउट्स दूर करूँगी। और अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much. तो फिर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay safe, bye.